आप सबसे शमा चाहता हूं मैं जानता हूं कि आप लोग भी दो-तिन दिन से बहुत जादा आप लोग परिशान चल रहे हैं और इस गर्मी में कई गंटों तक खड़े रहकर जानकारी सही प्राप्त करकर देश की जंता को देने का आप लोग प्रयास कर रहे हैं कुछ समय से मेरी खुद की दवे ठीक नहीं चल रही थी और उस बीच में जिस तरीके से ये पूरा घटना चक्र घटा मेरे लिए भी शारिरिक तोर पर थोड़ा सा कठेन हो रहा था हर समय हर परिस्तिती में को जानना उसके उपर निर्ने लेना उसको आप सब के सामने रखना कई बार दवाई लेकर नहीं हिम्मत हो रही थी कि मैं खड़ा रह पाऊं या जादा बाते कर पाऊं आज भी इसलिए आप लोग के सामने आया हूं आप लोग के सवालों का जवाब भी दूँगा जो भी प्रशन आपके मन में होंगे वो जरूर आप लोग के सामने रखूँगा पर इतना मैं जरूर कहूँगा कि मुझे नहीं लगता कि एक प्रेस कॉंफरेंस में सारी बाते क्लियर होंगी लड़ाई लंबी है कई बार हम लोग की ऐसी मुलाकाते होंगी और समय समय पर जो जो भी आपके कॉश्चन्स होंगे जो जो भी आपके प्रशन होंगे या जो जो भी अपनी तरफ से मुझे लोग जन शक्ति पार्टी के पुछ में जन बातों को रखने की जुरत होगी वो समय समय पर आप लोग के सामने आकर मैं उसको रखता रहूँगा साथियों आप सब ने देखा मैं पांच मिनट में पहले अपनी बातों को रखने हूँ फिर आपके जो सवाल होंगे मैं हमको लेता रहूँगा आप सब ने देखा आठ अक्टूबर को मेरे पिता जी का निधन हुआ उसके बाद तुरंट चुनाओं में उतरने की बात आई मेरे लिए वो एक कठन समय था एक कठन घड़ी थी एक तरफ पापा की बाड़ी भी अभी हॉस्पिटल से घर नहीं आई थी और हम लोग चुनाओं में उलजह रहे पूरा समय मैं इमानदारी से बोलूँ वो 40 दिन का लगबग का समय एक महीना 35 दिन का समय धंग से घर पे घरवालों के साथ बैटके पापा को याद करने का उनको सोचने का वो समय ही वैसा नहीं मिल पाया आने के बाद परिवार के साथ जरूर मैंने समय बिताया काफी घरवालों के साथ मम्मी के साथ परिवार के साथ और उसके बाद वापस हम लोगों ने कि किस तरीके से इस चुनउमे और इस चुनउम के परिनाम पर मैं एक बास जरू बोलूँगा प्रमुक्ता से कि इस चुनाओ में मिली लोग जन्षक्टी पार्टी को जो एक बड़ी जीत हमलों की हासल हो ही है जीत चुनाओं में जब आप इलेक्टरोगल पॉलिटिक्स में होते हैं तो कई बार जीत को सिर्फ और सिर्फ संख्यां से आखा जाता है कि आपके कितने विधायग आपके जीत किया है कितने सांसाथ आपके जीत किया है पर मेरे लिए भी एक बड़ी जीत थी जो लोग जनशक्ती पार्टी के बारे में कहा जाता था कि भाईया दो परसंट, दीन परसंट, चार परसंट की पार्टी है जहां हम लोगों ने लगबग 6 प्रतिशत का मत प्रतिशत हम लोगों ने कंसॉलिडेट किया वहीं लगबग 25 लाग के करीब वोड लोग जनशक्ती पार्टी को मिले और जो जनता का अपार समर्थन हम लोगों मिला और उससे भी सबसे बड़ी बात, मुझे कुशी इस बात की है कि मैं, मैंने किसी भी परस्तिती में, मैंने लोग जनशक्ती पार्टी ने हम लोगों ने अपने मुद्दों, अपने सिधानतों से हम लोगों ने समझाता नहीं किया आप सबसे भी उस वक मेरी मुलाकाते होती थी, on record, off record और मुझे आद है कि आप में से कई लोग ऐसे थे कि अरे छोड़ी है आप तो से बात कर रहे हैं चुनाओ आएगा तो देखेंगा, आप लोग सीटों का समझाता कर लेंगे, आप से प्रेशा पॉलिटेक्स कर रहे हैं, बाद में आप लोग साथ में जाएंगे, चुनाओ लड़ेंगे, ये आप सब को भी कहीं ना कहीं इस बात का लगता था, मुझे कुछ इस बात की है कि पार्टी ने ये निर्ने लिया कि नहीं, हम कुछ मुद्दों को लेकर मौझूदा गडबंदन में जो जन्तादल उनाइटेड हैं, उनके साथ हम लोग गडबंदन में आगे नहीं बर सकते हैं और ये कारण था कि हम लोग गडबंदन से बिहार में अलग होने का पार्ट मुझे याद है जब पापा अस्पताल में भी थे तो उस वग भी कई बार कुछ लोगों द्वारा और जन्तादल उनाइटेड के द्वारा खास तोड़ पर मेरी पार्टी लोग जन्शक्ति पार्टी को तोड़ने का प्रयास निरंतर तब भी किया जा रहा था, मुझे या या पार्टी अलग हो रही है इस तरह की जानकारी क्यों आती है बर बहराग निरंतर एक लंबे समय से एक बात सपश्टी की पार्टी में कुछ लोग जो संघर्ष के रास्ते पर चलने के लिए तयार नहीं थे जो चाहते थे कि भाया हम लोग कमफर्टेबल पॉलिटिक्स म अमता पार्टी तीनों दल अगर साथ मिलकर बिहार में बिदान सभ्टेबल पॉल्कारी बिदान सभा का चुनाउं लड़ते तो हम लोग का एक तरफा, जिस तरीके से लोग सभ्वा में हम लोग ऊनोग चालिस सीटी ते हम लोग जीते है भी जाणतर चारे, पर उसके लिए मुझे मस्तक होना परता मौझूदा मुख्यमंतरी नितिश कुमार जी के सामने उसके लिए मुझे समझाता करना परता अपनी नीतियों से मैंने बिहार फस्स बिहारी फस्स विजन डॉक्यमंट जो पूरे बिहार में हम लोगों गूमकर हरे एक जिले हरे एक प्रखण में जाकर वहां के लोगों से सुझाव लेकर जो हम लोगों ने तयार किया था उसको सम्वलक करने से साफ अंकार कर दिया गया किसी भी गड़बंदन में एक नॉमल प्रैक्टिस का है कि आप कॉमन मिनिममम प्रोग्राम आप ड्राफ करते हैं साजान यूनितम कारिकरं के इसाफ से सरकार चलती है और मेरा भरोसा नहीं था कि भई आपका साथ निश्य बिहार में विकास कर सकते है और मुझे लगता कि हर वो वेक्ति जिसको बिहार से प्यार है बिहारियों से प्यार है बिहार के यूवाओं से प्यार है अपने समाज से प्यार है हर वर के समाज से प्यार है जो वेक्ति बिहार से प्यार करता हो वो शायद अपनी बातों को इतनी प्रमुक्ता से रखता जितनी प्रमुक्ता से मैंने रखता और उसके सामने ना मैं जुका ना मैंने किसी तरीके का मैंने समझाओता किया और अपने विश्वास पर मेरी पार्टी के पूरे समर्थन के साथ मैंने चुनाओ लड़ा बढ़ हाँ जैसा मैंने का कि कुछ लोग संगरश के रास्ते पर चलने के लिए तयार नहीं थे उन लोगों ने उस वक भी उस चुनाओ के दोरान भी जिसमें मुझे दुख के साथ कहना पड़ता बट मेरे चाचा खुद उन्होंने चुनाओ प्रचान में उस वक कोई भूमिका नहीं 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 भाई उस तरीके से पूरे प्रदेश भर में कुछ लोगों की भूमिका होनी चाहिए थी उस तरीके से उस वक भी देखने को नहीं मिलिया कहीं ना कहीं अभास कुछ लोगों था कि आज नहीं तो कल पार्टी संभवता इन सवालों को लेकर उनके सामने उनसे कारवाई कर सकती है उनसे पूछताच कर सकती है बहराल जब चुनाओ समाप्ट हुए उसके बार जैसा मैंने कहा कि मुझे थोड़ा समय चाहिए था अपने परिवार के साथ रहने का वो समय मिलने के बाद जब वापस हम लोग रंभूमी में होतरने की तैयारी कर रहे थे करोना प्रोटोकॉल तब तक लागू हुए इस महाम लोग ऐसा कि इस बार हालत इतनी जादा खराब होई कि लगब चालिस दिन से जादा का समय मुझे लगा अपने आपको बेहतर सिती में लाने के लिए अभी भी रिकावरिंग में ही हूँ पूरी तरीके से रिकावर नहीं हो पाया हूँ बर वो समय जरूर लगा और तब तक दुख मुझे इस बात का है कि जब मैं बिमार था जब मैं बिस्तर पे था उस वगद मेरे पीट पीछे जिस तरीके से ये पूरा शड्यंत्र रचा गया इस बात का मुझे दुख है कि अगर किसी को भी कोई भी तकलीफ होती और जबकि मैंने निरंतर प्रयास किया अपने चाचा से संपर्द सादने का उनसे बात करने का चुनाओं के बात से लगातार मैंने कोशिश की कि मैं उनसे बात करूँ अगर किसी तरीके की कोई समस्या है या उनको अगर किसी तरीके की बाते मेरे सामने रखनी हो और ये संपर्द नहीं होने के बाद ये संवाध हींता आ पापा के नहीं रहने की वज़ा से ना सिर्फ होली फीकी थी, बलकि उस दिन मेरे साथ परिबार के भी लोग नहीं थे, चाचा नहीं थे, कोई नहीं था, तो उस दिन मुझे वो अकेले पन का एहसास हुआ और उस दिन मैंनों उनको पत्र लिखा, जो पत्र मैंने, पर्षो मै यह घंडना चकर भी चल रहा था मैं जानता हूँ कि आप सब भी काफी जानना चारे थे कि भई मैं क्या कहना चाँ रहा हूं मेरा क्या पक्षया बट मैंने अपनी तरफ से अंत अंत तक मैंने प्रयास किया कि पार्टी और परिवार दोनों को एक जुट करके रख सकूँ लास लास तक मैंने कोशिश कि आपने देखा कल पर सो चाचा की मैं घर भी गया वहाँ पर जाकर भी मैंने कोशिश की कल भी मैंने अंत तक दुपैर तक मम्मी खुद वेक्तिका तोर पर वो भी प्रयास कर रही थी चाचा से संपर्ख साथने का दस-पंदा दिन से वो अलग-अलग माध्यम से उन्होंने भी कोशिश की कि उनसे बात करने और परिवार की बात है और मैंने एक बार पहले भी कहा था जब परिवारी के एक और मसला आया था कि मैं बहुत जादा सहज महसूस नहीं करता हूँ परिवार की बातों को सारविजनिक तौर पर करने के लिए पर कल जब लांत में आते आते जब इस बात का हसास हुआ कि शायद अब चीज़े अब हाथ से निकल गई है और जो मेरी कोशिश परिवार और पार्टी को एक जोट रखने की थी जब वो सफ़ल नहीं हुई तो उसके बाद हम लोगों ने कल पार्टी की राष्टे कारिकार्णी की बैठर गुलाई वर्च्वल मीडियम से और उसमें क्योंकि पार्टी में अनुसाशन कायम रहे ये जिम्मेदारी भी मेरी है कॉन्टरी टू दे बिलीफ कि कुछ लोग जो इस बात का दावा करते हैं या इस बात को कहने की कोशिश कर रहे हैं कि अब चिराग बास्वान लोग जिन्शक्ति पार्टी के राष्टी अध्यक्ष नहीं रहे हम लोगों ने राष्टी अध्यक्ष से हटा दिया मैं आप सब के माध्यम से पार्टी के समिधान की जानकारी संशेब में आप लोगे समख्ष रखना चाहता हूँ मेरे साथ पार्टी के समविधान के निर्माताओं में से जो हैं भूमी का निभाने वाले पार्टी के हमारे सेक्रेटी जनरल जनाब अब्दूर्द खालिक साब मौजूद हैं एक वाजपई साब मौजूद हैं जिन्होंने लीगली इस समविधान को ड्राफ करने में एक एहम भूमी का निभाई है तो समविधान के अनुसार जो ये दावे किये जा रहे हैं जिस तरीके से कहा जा रहा है कि नहीं उनको हमने राष्टे अध्यक्ष के पथ से हम लोगोंने उनको हटा दिया या फिर पारलेमेंट में संसाधिय दल का निटा बना भई अगर आप मुझे कहते हैं तो मैं खुशी-खुशी में आपको संसाधिय दल का निटा मुझे कोई उसमें दिक्कस नहीं थी मैं तो चाहता हूँ कि भ bilmiyorum और पार्टी की भूमी का भर चड़ कर निभाएं मैं चाहता हूँ कि सदन में जादा से जादा हर एक विशे पर पापा ने जिस तरीके से विश्वास करके जिस तरीके से संसदिय बोड ने मुझे विश्वास रखके अपनी बातों को मैं रखता रहा मैं चाहूंगा कि भविशे में भी ये रहे बहराल पर जिस तरीके से उनको लीडर उनको चुना गया ये प्रक्रिया समविधानिक तरीके से और समविधानिक तरीके से मैं राष्ट के सम्विधान की नहीं मैं पार्टी के लोग जन्शक्ती पार्टी के सम्विधान की मैं बात कर रहा हूँ सम्विधानिक तरीके से ये प्रक्रिया गलत है पार्टी में पार्टी का लीडर ओफ दा हाउस पार्लिमेंट में या विधान सभा में या विधान परिशद में कौन होगा इस बात का निर्ने सिर्फ और सिर्फ पार्लिमेंटरी बोर्ड ले सकता है and in absence of parliamentary बोर्ड ये पूरी की पूरी पावर resides in the hand of the national president राश्टिय अद्यक्ष ये पास ये पूरी पावर है इस बात को चुनने की कौन आपका leader of the house पार्लिमेंट में होगा लोग जन्शक्ति पार्टी का सम्विधान इस बात की इजादत सिर्फ राश्टिय अद्यक्ष या संसद्य बोर्ड के पास है वहाँ पर मौझूदा जो sitting member of parliament हैं वो आपस में इस बात का नेड़ने नहीं ले सकते हैं ये पार्टी का सम्विधान कहता है बहराव इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं क्योंकि संभवता आने वाले दिनों में शायद एक लंबी कानूनी लड़ाई भी हम लोग को लड़नी पड़े वहाँ पर हम लोग इस बात को मजबूती से हम लोग रखेंगे बढ़ आज आप लोग की जानकारी में सिर्फ मैं इन बातों को देना चाहरा हूँ कि जिस तरीके से पोट्रे किया जा रहा है मैं सामने इसलिए नहीं आ रहा था या अपनी बातों को क्योंकि आज हम लोग दिन भर एक लंबे समय तक हम लोग ने लीगल ओपिनियन्स क्या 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 इसमें कॉंसिट्यूशन के अधार पर क्या क्या चीज़ें हैं सुबह से लंबे समय से हम लोग बैठे के चल रही थी तमाम इन जानकारियों को हम लोग एक दूसरे के साथ हम लोग साजा कर रहे थे और इमानदारी की बात है मैं बहुत जादा मैं चाहता नहीं था कि ये मसला इस तरीके से बड़े जैसा मैंने कहा कि मेरा हमेशा प्रयास रहा कि अगर परिवार की बात है और पार्टी भी मेरा परिवार है अगर इसको हम लोग बंद कमरे में अगर आपस में बैठ कर अगर बार बार मैं देख रहा था कुछ चैनल स्पे चल रहा था कि इनको राष्टी अर्देश शिपाज से अठाया जा चुका है लोग जिन शक्ती पार्टी का समिधान क्याता है कि राष्टी अर्देश का पाद सिर्फ दो परिस्तितियों में खाली हो सकता है या तो राष्टी अर्देश शा निदरनो या स्वता अपनी मर्जी से राष्टी अर्देश किसी भी परिस्तिती में जब हो रिजाइन करते हैं तो उसकी जगा दूसरे अर्देश की निफ्ती की जा सकती है पर ये तमाम बाते जैसा मैंने कहा लीगल मैटर्स हैं, यहां पर बाजपई साब मौझूद हैं, विस्तार में अगर आप इन से अगर कुछ आप जाना चाहें तो यह आपको और विस्तार तरीके से आपको इन सा बातों की जानकारी देंगे, पर हाँ आज आप लोग के सामने आने का मेरा उदेश बसे ही था, कि जो एक मैंने प्रियास किया था, कि शायद परिवार, पार्टी, सारा मसला सुलज जा, आज जब वो सुलज़ा नहीं, तो पार्टी में अनुसाशन बना रहे, पार्टी जिस मजबूती से जिन विचारों के साथ आगे बढ़ रही है, उ मुझे खुश है कि जब राष्टे कारेकारणी की जब बैठक हुई, तो उस वक्ट भी हमने सारे पदादिकारियों ने जिस मजबूती से पार्टी के पक्ष में अपनी बातों को रखा, पार्टी को आगे लेकर जाने के लिए रखा, पार्टी को मजबूती प्रदान करने के लिए रखा, उस दिशा में मैं अपने पार्टी के तमाम साथियों के साथ, तमाम पदादिकारियों के साथ, नैशनल बॉड़ी के हूँ, स्टेट बॉड़ी के हूँ, स्टेट प्रेसिडंस हो, विबन प्रकोष्टों के अध्यक्षों, हमारी जिला समिती के पदादिका साथ उन्होंने बनाई विश्वास इस बात का कि इस पार्टी के माध्यम से जिस तरीके से वो गरीबों की पिछडों की लड़ाई लड़ना चाहते हैं समाज में कई ऐसे तत्वें जो निरंतर आपको बाटने का काम करते हैं और ये पहली बार नहीं हो रहा है इतियास गवार कि ये प्रयास किया जाता है उनके द्वारा कि जब भी कोई एक दलत आगे बढ़ना चाहता है तो उसी में ही ये लोग भाजन करने का काम करते हैं कि इनको आपस में फूट डाल दो आपस में बाट दो ताकि ये लोग आगे ही ना भड़ पाएं दलत महा दलत बनाना सबसे पड़ा उसका एक उधारन रहा तो निरंतर ये बाटने और राज करने की रणीती इन लोग के द्वारा अपनाई जाती है पर जैसा मैंने कहा कि मैं रामलास पास्वान का बेटा हूं मैं शेर का बेटा हूं ना मैं उस वक्त अकेले चुनाओं लड़ने से डरा जब मेरे प तमाम पड़ा दिकारियों का समर्थन में इसाथ है और सबसे बड़ी बात बिहार की जनता जिस तरीके से सोचल मीडिया के माध्यम से हो या वेक्तिकर संपर सादमे के माध्यम से हो जिस तरीके से उनका प्यार और उनका समर्थन मुझे मिल रहा है ये विश्वास मुझे द कि आपके पास कुछ अधिकार नहीं है और पर पट्टा के कालकारी की बैठाब करने जारा है उसका दिन धिया जाएगा जैसा मैं ने कहा कि आधिकारों की आपने बात की या अधिकार मुझे लोग जनशक्ति पार्टी का सम्विधान ही देता है सम्विधान की जानकारी के अभाव में कुछ लोग कुछ फैसले ले रहे हैं और उनको लग रहा कि वो सही है पर मुझे लगता है कि एक बार जब वो पार्टी का सम्विधान पढ़ेंगे जानकारी लेंगे देखे कोई भी संगठान वो सम्विधान के अनुरूफ ही चलता है आपकी वेक्तिकत सोच, वेक्तिकत भावना कुछ और हो सकती है बर जो सम्विधान में लिखा है आप उसी के को फॉलो करते वे उसी को मानते वे ही आप निरने ले सकते हैं तो जो वो इस बात को कह रहे हैं कि मैं पार्टी गर आश्टिया देख सुनियू मैंने कहा मैंने तो आपको हवाला भी दिया और अगर मेरी यादा सही है तो लोग जन्शक्ति पार्टी का आर्टिकल 19 का सब क्लोस 5 मुझे इस बात का अधिकार देता है मैं उस पे भी मा रहा हूँ किसी सारों का एक तरफा निर्णे ले रहे थे बिधान सबा चुनाव में जितने भी निर्णे लिए गया और आप सब मौजूद है नेरंतर बिहार पार्लिमेंटरी बोट के नेताओं से राय मश्वरा करके उनसे बाचीत करकर और अगर उस वक्त अगर उनके अनुसार निर्णे नहीं लिये गए तो ये प्रश्ट उस वक्त उपने चाहिए थे ना की चुनाओ समाफ होने के छे महीने के बाद उस वक्त ये सवाल आने चाहिए थे उस वक्त जो आपकी सहमती थी उस वक्त आपको लगा कि शायद यही सही है या जिस तरीके से पार्टी के तमाम पदादी करारियों का तमाम पार्टी के कैडर का जिस तरीके से उस वक्त उस निर्णे में उनका समर्थन था तो अगर किसी को आपती थी तो उस वक्त उनको आपती रखनी चाहिए में जाए किरान के रहन डिठागर और जाए कारिकार्स को कि प्रेगर तो दृटिते ने समय की क्या अर्विव स्क्राइश कारे के स्वबे esse हम लेकर हम लोग चर्चा करी रहें और इसमें क्या best legal way out होगा क्या हम लोग को अगला कदम उठाना चाहिए उसको लेकर हम सब की चर्शा चल रही है सही समय पर आने पर उसको मानने का मानने का मेरे मेरे मानने का उसमें क्या हो देश है जैसा मैंने कहा कि वो अथाराइज ही नहीं है इस तरीके की बैठक को बुलाने के लिए या इसमें ले गए किसी भी फैसले को पार्टी के कॉंस्टिटीशन के आधार पर चलना जरूरी है यानिवार है जैसा मैंने कहा कि उन्होंने अपनी जानकारी के हिसाब से लोग सभा अध्यक शोहम बिल्ला जी को भी उन्होंने एक पत्र लिख दिया बट पार्टी का अनुसार उसी के अनुरूह आप निर्णे लेंगे ना उससे अलग हटके आप निर्णे नहीं ले सकते तो वह ऊसराइज ही नहीं है इसके लिए ज़ह फोड़ी सी उसके लिए मैं शारियर परिस्तेदी क्लिए मैं चाहूंगा कि आप उसमें थोड़ा सा मेरा साथने में बातियों को बातियों को बढ़ देखे जब सबसे ज़्यादा मैं बातियों का तो मुझे नहीं पता बठाएंटा The United का मैं जरूर बोलूँगा, उनका हाथ जरूर है, और सबसे बड़ी बात पहले तो ये मेरा Internal Matter है, ये मेरी पार्टी का Matter है, जब आपको अपने ही धोका देतें तो फिर आप बाहर बालों के आपके आंगले उठाएं, तो पहले मुझे Internally इन चीजों को समझना जरूरी है, किसका हाथ है, बाहर से कौन कर रहा है, नहीं कर रहा है, ये बात की बात है, बढ़ हाँ, इतना जरूर मैं बोलूँगा, कि जंदा दल उनाइटेट के नेताओं ने जिस तरीके से भूमी का निभाई और जैसा मैंने पहले भी कहा, कि एक परंपरा रही है, बाटो और साशन करो की, डिवाइट करते हैं, दलत महादलत करने का प्रयास किया, आज भी पार्टी में निरंत और और अभी से नहीं एक लं साथ की पडेल का, और स्वाकी पडेली इंदुस्तान पर ये कहा, कि प्रिंस के उपर रही है, और ये सब आपकी जानकारी में ये विशह पहली बार, अगर मेरी यादा सही है, तो शायद आठ जनवरी के आसपास, ये विशह मेरे संग्यान में आया, उन्ही के द्वारा एक कुछ घटना घटी, जिस सांसत का उन्होंने जिक्र किया, मेरे भारी प्रिंस राज के बारे में उन्होंने कुछ बातों को कहा, जब मैंने उन से, प्रिंस से जब मैंने इन बातों को जानना चाहा, तो उन्होंने दूसरा पहलू मेरे सामने रखा, उनका वर्जन तोडली different تھا دونوں کا. उसके बाद मैंने एक बाद मैंने प्यास किया कि अगर दोनों आमने सामने बैठते हैं तो आमने सामने बैठ कर अगर कोई confusion ना उसको sort out किया जा सकता पर सामने बैठाने के बाद मुझे इस बाद का एहसास हुआ कि वो जो बाते कह रही हैं और ये जो बाते कह रहे हैं दोनों में जमीन आस्मान का फार क्या और दोनों के अपने-पने मजबूत पक्ष हैं मैं investigating authority नहीं हूँ उसके बाद मैंने दोनों को इसी बात का सुझाव दिया मैंने कहा कि आप लोग पुलिस के पास जाएं एफायर आप लोग दर्श करा हैं और जो सही है investigation का matter है investigate होगा प्रिंस संभवता शायद वो पुलिस के पास गये उन्होंने अपनी एफायर दर्श की मैं कोई मीडियेटर की भूमी का निभाने के लिए मैं ऑथाइज भी नहीं हूँ मेरे पास एक शिकायत आई वो शिकायत मेरे पार्टी की एक सांसत के बारे में थी मैंने पार्टी के डिसिप्रिनी कमीटी को भी इस बात की मैंने जानकारी दी पर हां समझ में आया कि ये मैटर लीगल विशे से जुड़ा हुआ है इसमें पुलिस ही इन्वेस्टिगेट करके इसको सॉल्ट कर सकती है इसमें मेरी कहीं से कोशीश की थी बिलकुल नहीं मैंने उनको पुलिस के पास जाने की मैंने बात की तो मैं ऐसा क्यों कहूंगा समझ मैंने तो प्रिंस को भी मैंने बोला हनुमान को अगर मदद मांगनी पड़े राम से तो तो फिर हनुमान काएगे और राम काएगे नहीं के दोकुमेंंने उसके प्रस्ताव कौन थे जब मैं अध्यक्ष बना था तो उसके प्रस्तावत कौन थे खुद वो ही थे उन्होंने ही मेरे नाम को प्रपोस किया था और इसी जगह पर ये बैटे कुई थी आपशा मौजूद थे और वो सारे डॉक्यमेंट्स हम लोगे पास मौझूद हैं जब जुरत पड़ेगी सामने रखिए जब एक्शन लेना चाहिए थी आफिंड़े पार्टे के धिरों के आवाबijo ता slider जीए जैसा मैंने कहा YouTube मेरे संस्कारों में नहीं है पापा से मैंने इतना भेर और सब को साथ लेकर चलने की सोच मैंने उनसे इंसे सीखी है तबी अंतम अंतम तक मैंने प्रयास किया उस दिन जब मैं उनके घर पी गया उस दिन की अगर मैं बात बोलू तक मैं इमांदारी से हम मैं शारेरिक तोर पर मेरी शम्ता उतनी नहीं थी कि मैं जाऊ और महाँ पर उख कर सकूं बट उसके बावजूद मैंने प्रियास किया मैंने अपनी तरफ से मैंने आखिर आखिर तक मैंने कोशिश की जो आप कदम उठाने की बात कर रही है जैसा मैंने कहा कि चुनाओं के दौरान से ही कही नगी अभास था तो पार्टी के इन सांसदों के उपर शाय सस्पेंशन की कारवाई बहुत पहले हम लोगों कर देनी चाहिए थी पर मैंने अपनी तरफ से मैंने पूरी कोशिश की जब तक इन लोगों ने सामने से मैं सही बोलूँ मैं एक व्यक्तिकत बात मैं जरूर बोलूँगा मेरे पापा का निधन हो गया पापा अब नहीं है मेरे छोड़े चाचा का भी निधन हो गया पार्टी में सेकंड जनरेशन हम लोग है पर पहली जनरेशन में अगर कोई है हम लोग ले मैं मेरे अपने भाईयों की बात करने हो चाचा ही थे पापा के बात मैं उनमें पापा की शवी देखता था और मुझे विश्वास था कि शायद वो मार्क दर्शन करेंगे जैसे पापा हम लोगो साथ लेकर चलें वो भी लेकर चलेंगे मैं अनाज शायद उसने नहीं हुआ था जब आपागा निखन हुआ शायद अब हुआ जब इन्हों ने भी मेरा साथ छोड़ा चिराज जी क्या निटीश कुमार को सीधे आप जिम्मेदार मानते हैं आपनी पार्टी में पूट के लिए और दूसरा सवाल ये ये है मैं एक बार निटीश कुमार जी को सीधे जिम्मेदार मानते हैं मैं ने चुनाओ में भी इस बात को हमेशा कहा कि मेरा निटीश कुमार जी से कोई विरोध नहीं है मैं उनके मुद्दो का विरोध करता हूं मैं उनकी नीतियों का मैं विरोध करता हूं आज भी मैं इस बात को मैं कैसे बोलू कि उनकी सीधी भूमिका है बठा जिन नेताओं की सीधी भूमिका है वो उनी के पार्टी के लोग है तो उसमें प्रतेख्ष या क्लीन चिट देने की मैंने कहा मैं तो फिलाल अभी इंटर्नली इन बातों को मैं सुलजा रहा हूं लोग जनशक्ती पार्टी का ये इंटर्नल मैटर है मैं इंटर्नली इसको मैं सुलजा रहा हूं आने वाले समय में अगर किसी से बात करने की जूरत पड़ेगी किसी प्लैट मैंने ये पत्र शायद 29 मार्च को मैंने पत्र लिखा था होली के दिन मैंने पत्र लिखा था इस पत्र को लिखते वक्त इस पत्र को कभी सारुजनिक किया जाएगा ये मेरी मंचा कभी नहीं थी कल भी जब मैंने इस पत्र को अपने ट्विटर हैंडल से जब मैंने इसको अपलोड किया उसमें मेरी इंटेंशन इनके बारे में या इनके विशे को साजा करने की नहीं थी ये एक संजोग ऐसा था कि पूरे उस चार पन्ने के पत्र में एक विशे ऐसा आया एक फैसा आया जहां पर इनके उस घटना चक्र का भी जिक्र था उसको अपलोड करने के बाद जैसे ही मुझे इस बात की जानकारी मिली की संभवता उनका नाम गया है इसमें अपनी नैतिक जम्यदारी को खुद समझते हुए तुरंट मैंने महां से उसको विड्रॉ किया उनक पत्र को आप साजा करें पर मुझे जब अपनी जिम्यदारी का एसास हुआ तो मैंने उसमें से उनका नाम को मैंने हटाया मेरी इंटेंशन उनके वाकिये के बारे में चर्चा करने की नहीं थी कल मेरी इंटेंशन इस पूरे घटना चक्री जो की मेरे लिए एक बड़ा विशे है मेरी पार्टी में जिस तरीके से टूट हुई उस बात में मेरी भूमी का कहां कहां पर रही वेक्तिगर तोर पर वी एक बतीजे के नहाते मेरी क्या भूमी का रही उसको साजा करने की थी अपने समर्थकों के साथ